जम्बू कश्मीर के बारा मुला में लोगों ने सुभा सुभा भूकम्प के जोरदार जटके महसूस किये सीस्मोलोजी सेंटर के अनुसार बारा मुला में दो बार भूकम्प आया है जहां पहले भूकम्प किती ब्रता 4.9 रही वहीं दूसरे भूकम्प किती ब्रता 4.8 मापी गई अई ये बताते हैं कि भूकम्प आते क्यूं है प्रतिवी के अंदर साथ प्लेट्स है जो लगातार घूमती रहती है जहां ये प्लेट्स ज्यादा टकराती है वो जोन फॉल्ट लाइन कहलाता है बार-बार टकराने से प्लेट्स के कोने मुडते हैं जब ज़्यादा दवाव बनता है तो प्लेट्स तूपने लगती है नीचे की उर्जा बाहर आने का रास्ता खूचती है और डिस्तरवेंस के बहुकम्प का केंद्र उस स्थान को कहते हैं, इसके ठीक नीचे प्लेटों में हल्चल से भूगर भी उर्चा निकलती है। इस इस्थान पर भूकम्प का कमपन जादा होता है। कमपन की आबरत्य जेवजो दूर होती जाती है, इसका प्रभाव कम होता जाता है। फिर भी यदि रिक्टर स्केल पर साथ या इससे अधिक की तीवरता वाला भूकम्प है तो आज पास के 40 किलोमीटर के दाइरे में जटका तेज होता है। लेकिन ये इस बात पर भी निर्भर करता है कि भूकम्पी आवरती उपर की तरफ है या दाइरे में। यदि कमपन की आवरती उपर हो तो कम शेतर प्रभावित होगा। पजाता है इसकी तीप्रता से भूकम के जटके की भयावैता का अंदाजा होता है